तो दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं समाज कल्याण विभाग की तरफ से संविदा भर्ती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। पद है आपका computer operator, पूरा 21 जिलों की तरफ से भर्ती का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इसके लिए योग्यता क्या चाहिए, एज क्या चाहिए, ऑनलाइन फॉर्म आपको कैसे भरना है, मैं बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप आपको बताने वाला हूँ। सैलरी आपको पंद्रह हज़ार रुपये प्रति माह दोस्तों मिलने वाली है। तो आइए मैं आपको बताता हूँ कि आपको घर बैठे फ़ोन से ही ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरना है। तो आइए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं विभाग का नाम यहाँ पे समाज कल्याण विभाग हो गया आपका, ठीक है। अंतिम तिथि फॉर्म भरने के 7 दिसंबर 2023, 29 तारीख से आपके दोस्तों फॉर्म स्टार्ट हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं पद का नाम computer operator. यहाँ पे देखिए कुल पद दो। तो देखिए मैं ये दो ये जो पद हैं ये एक ज़िले का है, ठीक है, एक ज़िले का। मैं सभी ज़िले में दिखाऊंगा कि कितने कितने पद है और कितने ज़िलों की भर्ती है, ठीक है। देखिए योग्यता सभी में सेम है, किसी भी ज़िले का हो, ठीक है। एज आपकी सेम है। तो योग्यता मैं बता दूं कि इसके लिए आपका स्नातक चाहिए, उसके अलावा ट्रिपल सी है, ए डी सी है, कुछ भी है अगर आपके कंप्यूटर का तो यहाँ पे मान्य हो जाएगा, ठीक है। ध्यान से सुनिएगा, वीडियो स्किप नहीं करेगा, सभी जिलों को मैं डिटेल से दिखाऊंगा। यहाँ पे देख पा रहे हैं अर्हता में स्नातक परीक्षा उत्तीर्ण यानी कि ग्रेजुएशन होना चाहिए, कंप्यूटर में ट्रिपल सी प्रमाण पत्र अथवा उससे उच्च स्तर की योग्यता, उसके अलावा 25 शब्द प्रति मिनट hindi टाइपिंग तथा 30 शब्द प्रति मिनट इंग्लिश टाइपिंग आपको आनी चाहिए, यानी कि hindi और इंग्लिश दोनों टाइपिंग इस पर मांगी गई है। पुरुष और महिला, विकलांग, भूतपूर्व सैनिक, खिलाड़ी कोई भी अप्लाई कर सकता है। पंद्रह हज़ार रुपये सैलरी मिलेगी। इक्कीस से पैंतालीस साल के बीच में एज होगी। यहाँ पे कोई भी आपको आवश्यक अनुभव नहीं चाहिए, यानी कि कोई भी एक्सपीरियंस नहीं लगेगा। यहाँ पे देखिए राज्य उत्तर प्रदेश, जनपद लखनऊ, ये आपका लखनऊ से दो पद है, ठीक है। अभी मैं और जिले दिखाऊंगा कहाँ से कितने पद, जैसे लखनऊ से हो गया एक आपका, ये क्या है, दूसरा एक और मैं दिखा देता हूँ। ये आपका देखिए है जिला है, नीचे की तरफ ड्रैग करेंगे थोड़ा सा तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये जिला है आपका श्रावस्ती, ठीक है। तो यहाँ पे भी देखिए सेम आपका इक्कीस से पैंतालीस साल एज है, पंद्रह हज़ार सैलरी है। यहाँ पे दोस्तों श्रावस्ती में एक पद है, योग्यता सेम है, पद सेम है आपका, ऑनलाइन फॉर्म भरने की डेट सेम है। तो देखिए सबसे पहले मैं दिखा देता हूँ कि कहाँ कहाँ से पद निकले हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं <clears throat> Siddharth नगर से पद निकला हुआ है। मैं पहले आपको जिले बता देता हूँ, उसके बाद वेबसाइट पे ले चल के दोस्तों मैं आपको डिटेल में भी दिखाऊंगा कितने कहाँ पे पद है, फॉर्म कैसे भरना। सिद्धार्थ नगर हो गया, फिर यहाँ पे देखिए संत कबीर नगर हो गया, ठीक है, और नीचे फिर यहाँ पे देखिए रामपुर हो गया, ठीक है। सभी जगह जो भर्ती वो समाज कल्याण विभाग में मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना के अंतर्गत computer operator की आवश्यकता है, ऊपर ही मेंशन किया गया है। उसके बाद आप देख पा रहे हैं अगला जो है वो है आपका रायबरेली हो गया, ठीक है। फिर अगला जो आपका डिस्ट्रिक्ट है वो हो गया आपका मथुरा, ठीक है। उसके बाद देखिए लखनऊ आपका हो गया, दस नंबर पे आपका है कासगंज हो गया, ठीक है, ये कासगंज हो गया। ग्यारह में यहाँ पे आप देख पा रहे हैं समाज कल्याण जिन आपका जो है ये कानपुर देहात हो गया, समाज कल्याण विभाग जिला गाजियाबाद हो गया, ठीक है। और नीचे चलेंगे समाज कल्याण विभाग जिला आपका देखिए यहाँ पे गौतम बुद्ध नगर हो गया, ठीक है।
और नीचे चलेंगे समाज कल्याण विभाग फिरोजाबाद हो गया, ठीक है। और नीचे चलेंगे समाज कल्याण विभाग यहाँ पे फर्रुखाबाद हो गया, ठीक है, ये हो गया। नेक्स्ट आपका आगे देखते हैं, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं अगला जो आपका जिला है समाज कल्याण विभाग बुलंदशहर हो गया, समाज कल्याण विभाग बागपत हो गया, ठीक है, समाज कल्याण विभाग औरैया हो गया, ठीक है। और नीचे आएंगे समाज कल्याण विभाग अमेठी हो गया, ठीक है, समाज कल्याण विभाग नीचे अलीगढ़ हो गया। पहले पूरे आप जिले देख लीजिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप देख पा रहे हैं अगला जो आपका जिला है ये मैं आपको दिखाई दे रहा हूँ, थोड़ा सा वेट करना दोस्तों, ये थोड़ा जूम कर देता हूँ। और आपका अगला जो है वो है समाज कल्याण विभाग दोस्तों आगरा हो गया। इस पर दोस्तों 21 जिले शामिल हैं, किसी जिले में 2 पद हैं, किसी में 1 पद है, किसी में 3 भी हो सकते हैं, किसी में 4 भी हो सकते हैं, तो इस तरह से है। तो ये तो मैंने आपको दिखा दिया कि जिले कितने हैं, क्या योग्यता चाहिए, क्या एज चाहिए। देखिए योग्यता वगैरह सभी जिले में सेम है, ठीक है, और आपका सैलरी सेम है, सब कुछ सेम है, कोई अंतर नहीं है, बस पद ऊपर नीचे हैं, कहीं 2 हैं कहीं 4 हैं। अब ऑनलाइन फॉर्म दोस्तों आपको भरना कैसे है बिल्कुल आसान तरीके से बताऊंगा, स्किप नहीं करना है, पहले वीडियो देख लीजिएगा तब कमेंट करिएगा, ठीक है। चलिए आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाने के लिए सबसे पहले हमने अपने फ़ोन पे जो है गूगल ओपन किया, टाइप करना सेवा योजना UP dot nic dot in, ये उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट है। ये टाइप करने के बाद सीधा दोस्तों क्या करना है, सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे नीचे आएंगे, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं रोजगार संगम का ऑप्शन आपको नज़र आ रहा है, इस पर क्या करना है, क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे कुछ देर से नया इंटरफेस हमारे सामने ओपन हो जाएगा। देखिए यहीं पे आके जो दोस्त भाई बहन पहली बार इस वेबसाइट पे आते हैं वो फिर खोज ही नहीं पाते कि फॉर्म भरना कहाँ से है ना। एक्चुअली क्या है ना, थोड़ा सा यहाँ पे आपको किस जगह जाना है, कौन सा जो है ऑप्शन आपको लेना है, ये मैं आपको बताऊंगा। तो ध्यान से आप देखिए, मैं थोड़ा ड्रैग कर देता हूँ। यहाँ पे देखिए 3 बिंदी का आपको ऑप्शन नजर आ रहा है, नजर आ रहा है। चलिए अभी जूम किया, अब इसको थोड़ा पहले कम कर लेते हैं, पूरा कम कर देते हैं। अब इस 3 बिंदी वाले ऑप्शन पे जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे आप देख पर एक पॉपअप हो गया। अगर मैं काट दूँ तो देखिए बंद हो जा रहा है, क्लिक कर देना तो ओपन हो जा रहा है। ये देखिए इस तरह से ये पॉपअप ओपन होगा। जैसे ये पॉपअप ओपन होगा करना क्या है, जो दोस्त भाई बहन पहली बार आ रहे हैं वो पहले न्यू अकाउंट क्रिएट करेंगे। जो न्यू अकाउंट पहले से क्रिएट किए हुए दोस्त हैं, फॉर्म उन्होंने कुछ अप्लाई किया, वो लॉगिन वाले पे जाएंगे। तो पहले मैं न्यू अकाउंट क्रिएट करके आपको दिखा देता हूँ क्रिएट कैसे करना। तो थोड़ा जूम कर देता हूँ, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं न्यू अकाउंट वाले ऑप्शन पे हम क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। उसके बाद आप देख पा रहे हैं यहाँ पे एम्प्लॉयर और जॉब सीकर का ऑप्शन नजर आ रहा है, तो हमें जॉब सीकर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। चलिए इस पर क्लिक कर देते हैं। जैसे दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे इस तरह से नया पेज ओपन हो जाएगा रजिस्ट्रेशन का। ये आप देख पा रहे हैं, ड्रैग करके नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं साइन अप के लिए ऑप्शन आ रहा है, नोट कृपया अपने आधार के अनुसार विवरण अंग्रेजी में भरें, ठीक है। यहाँ पे अपना पहला नाम भरना है, फिर अपना आधार नंबर, फिर मोबाइल नंबर, फिर ईमेल आईडी भर देना है। फिर नीचे की तरफ आना, यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ भर देना है, यहाँ मेल है फीमेल है वो भर देना है। यूजर आईडी आपको बनाना है खुद से, वो यूजर आईडी नोट कर लेना है क्योंकि यही यूजर आईडी से आप लॉगिन करने वाले हैं।
यूजर आईडी में कुछ भी आप बना सकते हैं, मनोज एक दो तीन, अब है एक दो तीन, मोबाइल नंबर कुछ भी दे सकते हैं। पासवर्ड आपको देखिए ऐसे बनाना है, sample at the rate one two three, यानी कि आपको कैपिटल में अल्फ़ाबेट लेना है, स्मॉल में लेना है, फिर एट द रेट लेना है, कोई नंबर आप जो चाहो वो ले सकते हो। फिर सेम वही यहाँ पे पासवर्ड कंफर्म करना है और ये पासवर्ड और यूजर आईडी जरूर नोट कर लीजिएगा, इसी आप, इसी से आप लॉगिन करने वाले हैं। यहाँ पे देखिए आपको बॉक्स पे टिक करना है, ये कैप्चा यहाँ फिल करना है और यहाँ पे वेरीफाई आधार पे क्लिक करेंगे तो आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो हो जाएगा। अब आप सोच रहे हो कि हमने फिलअप करके रजिस्ट्रेशन करके क्यों नहीं दिखाया, तो दोस्तों इस पर आधार मांगता है। आधार जैसे एक बार ले लेगा दोबारा आपका इस पर रजिस्ट्रेशन नहीं होगा। तो हमारा ऑलरेडी इस पर रजिस्ट्रेशन है, हम रजिस्ट्रेशन दोबारा नहीं कर सकते, इसलिए मैंने इसमें फिलअप करके नहीं दिखाया, स्टेप बाय स्टेप बता दिया, ठीक है। जब रजिस्ट्रेशन हो जाएगा यहाँ पे देखिए लॉगिन here वाले ऑप्शन पे क्लिक करना, ठीक है। चलिए इस पर क्लिक कर देते हैं। जैसे इस पर क्लिक करेंगे फिर से नया पेज हमारे सामने कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। थोड़ा सा दोस्तों हम यहाँ पे वेट करेंगे। ये देखिए इस तरह से ओपन हो गया। <clears throat> जो यूजर आईडी हमने वहाँ बनाई थी यहाँ पे डालना है, जो पासवर्ड हमने बनाए थे यहाँ डालना है, ये कैप्चा यहाँ डालना, सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना। चलिए मैं अपना डिटेल फटाफट यहाँ पे फिल कर देता हूँ। तो आप जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पे हमने अपना यूजर आईडी फिल कर दिया, यहाँ पे पासवर्ड, यहाँ पे captcha, user ID security reason की वजह से हाइड कर दिया गया है। अभी सीधा सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आप देख पा रहे हैं इस तरह से जो इसका लॉगिन बोर्ड है वहाँ पे हम लॉगिन हो चुके हैं। अभी तक आप देख पा रहे हैं आउटसोर्स में आवेदित जो विवरण है वो 141, यानी कि दोस्तों 141 फॉर्म मैंने आपको अभी तक कंप्लीट करके दिखाए हैं। नीचे आएंगे, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं समस्त नौकरियां, यानी कि कितनी नौकरियां इस समय इस पोर्टल पे चल रही हैं, तो बारह सौ छियानवे भर्तियां इस समय इस पोर्टल पे चल रही हैं। जो दोस्त भाई बहन पहली बार आ रहे हैं उनको क्या करना है, ये पूरा आपका जो विवरण है इसको कंप्लीट करना है, ठीक है। कंप्लीट जब आप कर लेंगे तभी आपको भर्ती शो होगी, ठीक है। आप जब ये आप कंप्लीट कर लेंगे स्टेप, इसके बाद आपको क्या करना है, नौकरी के लिए आवेदन करे वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। ये पूरा आप देख लीजिए पहले वीडियो, है ना, ये इस तरह से। फिर यहाँ पे आना है, यहाँ पे आपको अपनी शैक्षिक योग्यता सेलेक्ट करना है, क्या शैक्षिक योग्यता है आपकी, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं स्नातक, तो स्नातक वाले बॉक्स पे क्लिक कर देंगे। उसका नीचे आएंगे, खोजे वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप खोजे वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे थोड़ा सा आपको वेट करना है। अभी देखिए भर्ती शो नहीं होगी, आपके सामने भर्ती शो हो जाएगी। बहुत से दोस्त भाई बहनों का कहना रहता है कि भर्ती शो नहीं हो, देखिए मैं दिखा रहा हूँ आपको, <clears throat> सर्च पे क्लिक करके थोड़ी देर वेट करना है दोस्तों, क्योंकि इसकी जो सर्वर है वो थोड़ा डाउन रहता है, बहुत ज़्यादा जो है रस रहता है इसकी वेबसाइट से, मतलब ये स्लो बहुत चलती है, बहुत बिजी रहती है। देखिए अभी भी भर्ती शो नहीं हो रही, तो हम वेट करेंगे अभी दोस्तों। अभी देखिए भर्ती जो है वो आपकी अभी आपके सामने थोड़ी देर में शो हो जाएगी, थोड़ा टाइम ले सकता है। ये देखिए इस तरह से दोस्तों आप फाइनली देख पा रहे हैं यहाँ पे भर्ती शो होने लग गई है। अब हम जिस भर्ती के बारे में बात करने वाले हैं वो नीचे की तरफ जाना है, ठीक है, और नीचे और नीचे चलेंगे, ये अभी यहाँ पे स्वास्थ्य विभाग की भर्ती शो हो रही है और आप देख पा रहे हैं यहाँ पे जो भर्ती है वो शो होने लग गई है। छः नंबर से हमारी भर्ती शुरू हो रही है, सॉरी पाँच नंबर से, हाँ पाँच नंबर से भर्ती हमारी शो हो रही है। पहले नंबर पे दोस्तों आप देख पा रहे हैं श्रावस्ती जिले की भर्ती शो हो रही है, ठीक है। सत्तासी फॉर्म यहाँ अभी तक दोस्तों पड़ चुके हैं, ध्यान से आप देख लीजिए, ठीक है। अभी हमको क्या करना है, मान लीजिए यहाँ पे श्रावस्ती जिले का डिटेल देखना है कि कितने पद हैं, तो यहाँ पर रिक्त विवरण का ऑप्शन आपको नजर आ रहा है, इस पर सीधा क्लिक करना है, ठीक है। इस पर अगर आपको ये कि मैं रिक्त का विवरण नहीं देखना, मुझे सिर्फ फॉर्म भरना है, तो यहाँ पे आवेदन करने वाले पे क्लिक कर देंगे, फॉर्म आपको भर जाएगा, कुछ और नहीं करना। तो मैं थोड़ा दिखा देता हूँ कि श्रावस्ती जिले में कितने पद हैं। रिक्त विवरण वाले ऑप्शन पे क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे दोस्तों इस पर क्लिक करें, यहाँ पे देखिए आपको नजर आ रहा होगा, एक बार मैं डिटेल से दिखा देता हूँ। पद का नाम computer operator, विभाग का नाम समाज कल्याण विभाग, सात दिसंबर तक फॉर्म भर पाएंगे। श्रावस्ती जिले में दोस्तों भी आपका एक पद है, ग्रेजुएशन और प्लस कंप्यूटर आपके पास होना चाहिए। योग्यता मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, स्नातक कंप्यूटर का ट्रिपल सी है तो चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। टाइपिंग आपकी पच्चीस शब्द प्रति मिनट hindi और तीस शब्द प्रति मिनट आपकी इंग्लिश। सैलरी यहाँ पे पंद्रह हज़ार प्रति माह, इक्कीस से पैंतालीस साल के बीच में एज, कोई एक्सपीरियंस नहीं चाहिए। जनपद आपका श्रावस्ती। आप यहाँ से भी फॉर्म भर पाएंगे। यहाँ पे देखिए आवेदन करे का ऑप्शन नज़र आ रहा है, इस पर सीधा क्लिक कर देंगे और जैसे दोस्तों हम इस पर क्लिक करेंगे फॉर्म हमारा भर जाएगा। तो जितने जिलों का आप भरना चाह रहे हैं, मान लीजिए आपको लगता है कि पूरे इक्कीस जिलों का भरना, तो आप भर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, बिल्कुल आसान है। तो सभी का डिटेल देखने की ज़रूरत नहीं है, एक आप डिटेल देख लीजिए कि क्या योग्यता है, क्या एज है, क्या सैलरी मिलेगी। बाकी सभी जिलों का सेम है, कुछ भी अलग यहाँ पे दोस्तों नहीं है। और आपको क्या करना है, सभी जिलों में फॉर्म भर देना है। मान लीजिए एक ज़िले से नहीं आता, दो से नहीं आता, तीन से नहीं आता, तो कम से कम किसी ज़िले से तो आपको बुलावा आ जाए, ठीक है। तो देखिए अभी भी फॉर्म वो हमारा कंप्लीट नहीं हुआ है क्योंकि इसका दोस्तों सर्वर बहुत ज़्यादा डाउन चल रहा है। ये वाइट वाइट लाइन जब तक आगे यहाँ तक नहीं आएगी तब तक फॉर्म हमारा कंप्लीट नहीं होगा और हमें दोस्तों यहाँ पे वेट करना पड़ेगा। तो अभी भी देखिए यहाँ पे हम वेट कर रहे हैं। चलिए फॉर्म जैसे भर जाता है तो मैं नेक्स्ट आपको अगला फॉर्म दिखाऊंगा, थोड़ा सा वेट कर लेते हैं दोस्तों। देखिए एक फॉर्म कंप्लीट हो ही गया, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एप्लीकेशन सेव सक्सेसफुली, ओके पे क्लिक कर देना, फॉर्म हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब देखिए बैक आना है तो बैक आने के लिए नौकरी के यहाँ वाले ऑप्शन पे क्या करना है, नौकरी के लिए आवेदन करने वाले ऑप्शन पे पुनः क्लिक करना है। हम बाहर वाले यानी कि होम वाले पेज पे आ जाएंगे। उसके बाद यहाँ से दोबारा क्या करना है, शैक्षिक योग्यता स्नातक दोबारा से ले लेना है और इसको खोजे वाले ऑप्शन पे पुनः क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद फिर से दोस्तों आपको वेट करना पड़ेगा और जैसे ही भर्ती आपकी शो होगी अगली, वो आपको नीचे पाँच, जैसे पाँच नंबर पे हमने भरा तो अभी छः नंबर आएगा, सात नंबर आएगा, आठ नंबर, पूरे इक्कीस नंबर तक आप भर्ती को हो दोस्तों देख पाएंगे। और उसी तरह आपको कंप्लीट करते जाना। थोड़ा सा मैं एक बार और दिखा देता हूँ, अगर जल्दी यहाँ पे शो हो जाता है तो मैं दिखा देता हूँ। तो फाइनली देखिए फिर से जो पद हैं वो शो होने लग गए हैं। हम जिस भर्ती को कंप्लीट किए जिस ज़िले का, यहाँ पे देखिए फॉर्म आवेदित तिथि है एक बारह दो हज़ार तेईस। आज मैंने इसका फॉर्म कंप्लीट किया श्रावस्ती का, ठीक है। और नीचे अब हम भरेंगे, देखिए नब्बे हो गई यहाँ पे पदों की संख्या भरने वालों की, ठीक है। नीचे आना है, अगर मैं दूसरे ज़िले का भरना चाह रहा हूँ, देखिए सिद्धार्थनगर का है, इसको भी मैं भर सकता हूँ। तो यहाँ पे क्या करना है, आवेदन करे का ऑप्शन पे सीधा क्लिक कर देना है। बस इसी तरह आपको क्लिक करते जाना दोस्तों। जितने भी जो हैं देखिए सभी ज़िले इसमें, रामपुर हो गया, रायबरेली हो गया, समा मथुरा हो गया। फिर दूसरे नंबर वाले पेज पे जाने के लिए इस पे क्लिक करेंगे तो फिर दस आपका देखिए दस नंबर यहाँ शो हो रहा है, अगला पेज पे ग्यारह से लेकर बीस तक शो होंगे, ठीक है। इसी तरह आपको दोस्तों चेक करते हुए आगे बढ़ते जाना है। आराम से आप पूरा इक्कीस जिलों को भर पाएंगे। सभी जिलों का आप भर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। ऑल यूपी कोई भी अप्लाई कर सकता है। तो इस पर इस तरह से आपको आवेदन करने वाले ऑप्शन पे क्लिक करते जाना है यहाँ पे, और आपका जो फॉर्म है वो कंप्लीट हो जाएगा। सर्वर अभी देखिए दोस्तों स्लो है, मैंने एक फॉर्म आपको भर के दिखा दिया, ठीक है। तो इस तरह से ये रही दोस्तों आपकी भर्ती की अपडेट। आप लोग जरूर अप्लाई कर दें। कोई दिक्कत प्रॉब्लम है, कुछ भी नहीं समझ में आ रहा तो आप कमेंट करके दोस्तों मुझसे पूछ सकते हैं। अगर आप डायरेक्टली मुझसे बात करना चाह रहे हैं दोस्तों तो जो इंस्टाग्राम का लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, उसको आप ज्वाइन करके मुझसे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे भी बातचीत कर सकते हैं। तो इस तरह से ये भर्ती की रही अपडेट। आज वीडियो को यहीं दोस्तों यहीं समाप्त करेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को जरूर प्रेस कर लें ताकि भर्ती से रिलेटेड जो भी नोटिफिकेशन है वो आपको स्वतः मिलते रहें, आप मिस ना करें। अब इस वीडियो को समाप्त करेंगे। जय हिंद, जय भारत।